डोर स्टेप डिलेवरी डिएसडी वाहन मालिकों ने लंबित किराया भुकतान को लेकर हर्ताल कर दिया है जिसके कारण अप्रेल माह का खाध्यान का वठाव कारी प्रभावित हो चुका है डिस्डी समवेदक वडिस्डी वहन मालिकों के रस्सा कसी में गरीब लाभुख खाद्यान से अब तक वँचित होते दिख रहे हैं बताया जा रहा है कि किराया भुकतान के कारण ये गतिरोद करीब 16 अप्रिल से ही जारी है वाबजूद अस्थानिय प्रशाशन वा गुदाम प्रबंदक चुप्पी सादे हुए हैं जबकि डिस्डी वहन मालिक बिना भुकतान के गारी परिचालन करने के मूड में नजर नहीं आ रहे हैं वहन मालिकों ने बताया कि गत आठ महिने से उन लोगों को किराया मद की रासी नहीं दी गई है पैसा के अभाब में अब पेट्रॉल पंप वालों ने भी तेल देना बंद कर दिया है ड्रैवर को करज लेकर पैसा देते देते ठक गए हैं जबकि हर बार समवेदक पैसा की बात को टाल दे रहें आखीर करज लेकर कब तक गारी परिचालन कर पाएंगे उधर अप्रेल माह का खाद्यान का उठाव नहीं शुरू होने से लाबकों की परिचानी सामने आने लगी है इस्तितिया है कि PDS विक्रेता लाबकों को समझाने में विफल हो रहे हैं इस सम्मन में गुदाम प्रवंदक ने बताया कि उन्हें आज ही जानकारी हुई है कि DSD वाहन का परिचालन बंद है उन्होंने बताया कि सम्मन में वो अधिकारियों को पत्राचार करेंगे हलांके उन्होंने माना कि DSD वाहन मालकों का भुक्तान लंबित है कि थे कि अपने जेव शे उसमें कुछ हो दिया है यह कार मिना कर्मेंट किया है इस लगाए और पेट्रोल पंबला दे रहा है विस अपारा वही अस्वासन दे रहा है योज़ पैसा आ रहा है तो मिलेगा पैसा देंगे देंगे लेकिन एक ही पैसा देने थी द्राइबर सब का बयतान पैसा का अभाब में नहीं दे पा रहे हैं और यक्सों तीन गुटलीटर हो गया है अपरती दिन अपना घर से पैसा नहीं है इसके चलते गारी मजबूरी में बंद करना पर है